अहिले जनता समाजवादी पार्टी का सम्योजक रहेकार्वेदेश तिरपाठी तिन फरक फरक पार्टी बार्ट पार्च प्रटक सम्सद पुगी सके का छन। तिरपाठी लगातार नवलपराशी बार्ट निर्वाची धुदय आये का छन। दुहजार अर्चालिस सालमा नवलपराशी तिन मा नेपाल सदभाबना पार्टी का उम्मेद्वार बने का उनले कांग्रेस उम्मेद्वार नंदलाल मिश्रलाई पराजित करे का थिये। तिति बेला तिरपाठी ले सुर 177 मिश्रले 10456 मत पाये का थिये। दुहजार एकाउन नमा पने तिरपाठी शोई शेत्रबाटों मेद्वार बने तिति बेला उनले 15272 मत पाये। निकर्तम प्रतिस पर्धिहरू कांग्रेस का त्रियोगी नाराइन थारो चौधरीले 11739 मत पाये। दुहजार चौवसटि को पईलो निर्वाचन अगी बिभीन पार्टि का मधेसी ने ताहरूले मिलेरा तराई मधेस लोकतांत्रिक पार्टी गठन गरेका थिये। तिरपाठी पनी शुही पार्टी मा लागी, शुही पार्टी बाट सम्भिधान सभा सोदस्य मा नेरवाचित भई 2064-28 मा समपन नेरवाचन मा उनी नवलपराशी छबाट नेरवाचित भई का थि तेती बेला उनले 1029 मत पाये का थि 2076 मा भने तिरपाठी पराजीत भई 2076 मा उनी कांग्रिस उम्हेदवार देवकरन कलो़ाठ संग पराजीत भई का थि कलो़ाठी चौध हज़ार पाश्य मत पाउदा तिरपाठी ले 864-24 मत पाये का थि 2004 मंग्सिर मा संपन्न प्रतेनिदी सभार निर्वाचन मा उनले एमालेको चुनापचिन न सुर्य लियर प्रतिस परधा गरे 9 पराश्ची पस्चिम एक बाट उमेद्वार बने का तिरपाठी 38005 से 92 मत का साथ निर्वाचित भागा थी उनले कांग्रेस उमेद्वार देवकरन कल्वार लाईने पराजित करेका थी उनले 33005 से 91 मत पायेका थी 2048 पचिका एउटा बाहिक सबै समसद समिधान सभामा पुगेका तिरपाठी पाच पटक मंत्री समेत भई सखेका छन